एक जानकारी हमें स्कूल कॉलेज में मिलती है, घर में मिलती है। घर में जो परिवार है, माता पिता, भाई बंध और जितने भी लोग हैं, एक जानकारी वहाँ से मिलती है, एक स्कूल और कॉलेज से मिलती है। सारी जानकारी में यही बताया जाता है कि कोई चीज़ अगर हमें समझना है तो आँखों से ध्यान से देखें, कान से सुने, हाथ से परखें, मन और बुद्धि का प्रयोग करके समझें। दसों इंद्रियों के माध्यम से, मन और बुद्धि के माध्यम से हम खोज करते हैं सच जानने का कि सच है क्या। तो ये जो खोज की जाती है इंद्रियों के सहारे, मन और बुद्धि के सहारे, इस तरह से सच पाने में बहुत समय लगता है। दस लाख वर्ष व्याधि रहित समय चाहिए और सच की खोज ही मानव का लक्ष्य है। हमारी जो एक अलौकिक रचना है, स्पेशल ये आकार है, जिसमें सिर ऊपर, रीढ़ नीचे है और जानवरों में सिर और रीढ़ जमीन के समानांतर, पेड़ों में सिर नीचे, बाकी चीज़ ऊपर। हमारे इस विशिष्ट आकार का एक ही लक्ष्य है, सत्य की खोज। और सत्य की खोज में पूरी दुनिया लगा है। प्रोफेसर जो साइंटिस्ट हो जाते हैं और अनेक लोग तरह तरह की विधि से हम सच की खोज करते हैं। बीमारी आती है, कैसे ठीक हो, सच की खोज होती है कि बीमारी का कारण क्या है। चिंता होती है, मन में कष्ट होता है, हम दुखित होते हैं, दुख का कारण क्या है, अभाव में है, जो चीज़ हम चाहते हैं नहीं, उस अभाव की पूर्ति क्या करें। इस तरह के व्यवस्था में हम लोग रह रहे हैं। वे लोग जो जन्म के बाद जन्म लेते लेते यह अनुभव कर लेते हैं कि हम कितना भी खोजें किताबों में, कितना भी पढ़ें, शब्दकोश लें, डिक्शनरी लें, व्याख्या लें, कितना भी इंद्रियों का इस्तेमाल करें, मन और बुद्धि का प्रयोग करें, सच की अनुभूति आसान नहीं है।
सच की खोज बहुत कठिन है। तो इस माध्यम से सच की खोज कठिन है, लेकिन करना तो है, क्योंकि यही लक्ष्य है हमारा। मानव का यही लक्ष्य है कि सच की खोज करे। जिस तरह से स्कूल विद्यालय में, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में या घर परिवार में सच की खोज की जाती है, उसे सिद्ध हो गया कि सच की खोज हो नहीं पाती है। ऐसे जीवन चलता है, जीवन पर जीवन, जीवन पर जीवन चलते चलते लगता है कि कुछ बदल रहा है। आज से अनेक वर्ष पहले लगभग 500 ईस्वी में और रहन सहन कुछ और था, जीवन जीने की कला कुछ और थी। आदमी आदमी को मारता था धर्म के नाम पर, ईश्वर के नाम पर नर बलि दी जाती थी। कोई न कोई हाथ पैर काट करके चढ़ाता था, कोई कान काट के चढ़ा दिया, कोई जीभ चढ़ा दिया, कोई उंगली चढ़ा दिया। आज व्यवस्थाएं बदल गई हैं, आज हम ऐसा नहीं करते हैं। तो इसका मतलब कुछ तो हुआ। 500 ईस्वी से आज तक आप देखिए कुछ हुआ, कुछ बदलाव हुआ। ऐसे सोचिए आने वाले समय में और बदलाव होगा, ऐसे बदलता जाएगा, बदलता जाएगा। 10 लाख वर्ष के बाद फिर हम सच की अनुभूति कर लेंगे। जब सच की अनुभूति कर लेंगे तो क्या होगा उसमें, हम क्या करेंगे? अपने अस्तित्व को हम जिस अस्तित्व में चाहें रूपांतरित कर देंगे। हम मानव रूप में भी रहें, उसी समय पेड़ हो जाए, उसी समय जानवर हो जाए, उसी समय पृथ्वी हो जाए, कुछ भी हो जाए, एक ही समय में हम अनगिनत रूपों में प्रकट हो सकते हैं और जिस रूप को चाहें हम उसे अदृश्य कर सकते हैं। ये होता है सच की अनुभूति कर लेने पर। क्या ऐसा संभव है? ऐसा हम आज भी कर रहे हैं। खाते हैं कार्बोहाइड्रेट, चावल, दाल, रोटी, सब्जी जो भी खाते हैं, इसका रूपांतरण तो कर रहे हैं खून में, मांसपेशियों में और शरीर के अंदर जिस शक्ति से हम हाथ पैर हिला रहे हैं, जो कुछ हम खाते पीते हैं, उसका रूपांतरण तो हो रहा है। इसका अभिप्राय ये है कि रूपांतरण की क्रिया संभव है। तो जो रूपांतरण करने में हमें 10 लाख वर्ष लगेंगे, अब हम लोग सुनिश्चित कर लिए हैं कि हजारों जन्म लिए होंगे, तब ये चीज़ समझ में आ रही है और इसीलिए यहाँ पर आए हैं। ऐसे यहाँ पर अनायास नहीं आए हैं।
इतनी सूक्ष्म चीज को कहीं बताइए तो समझ में नहीं आएगा। ये आपके बीच में ही ये बताया जा रहा है, इसको आप कहीं और बताइए तो उस तरह से बताएंगे तो गलत होगा। प्रत्येक सभा में इसी चीज़ को अलग-अलग तरह से बताया जाता है। तो याद रखिए, अब समय आ गया है कि हम उन ऋषियों मुनियों को याद करें जिन्होंने सच की अनुभूति कर लिया। कौन से ऋषि मुनि, किसको याद करें? अरे भाई याद करिए ना, वशिष्ठ मुनि, विश्वामित्र, कैसे याद करें? तरीका क्या याद करने का? उन्होंने क्या किया कुछ पता नहीं है। किताब में पढ़ते हैं, पढ़ करके उस पर चलते हैं तो उनकी तरफ बन नहीं पाते हैं। फिर याद करिए भाई, किसी को याद करिए, ईसा मसीह को याद करिए। कैसे याद करें? बाइबल पढ़िए, बाइबल पढ़े, अनेक लोग पढ़े, लेकिन कोई ईसा मसीह हुआ नहीं। याद रखिए, जब हम इंजीनियरिंग पढ़ते हैं तो इंजीनियर हो जाते हैं, मेडिकल साइंस पढ़ते हैं तो डॉक्टर हो जाते हैं। तो जब पैगंबरों की शिक्षा को हम पढ़ें और अभ्यास में लाएं तो पैगंबर तो लोग हो नहीं रहे हैं। कबीर साहब ने ये कहा, वो कहा, हम लोग पढ़ते हैं, उस पर चलने का प्रयास करते हुए कोई दोबारा कबीर तो हुआ नहीं। कबीर बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन उन्हीं की तरह ज्ञानी तो होगा। कैसे होगा? कौन हुआ था? नानक देव जी हुए थे। नानक देव जी कबीर साहब के ही शिष्य और उनके मार्ग पर चलकर उन्हीं की तरह ज्ञानी हो गए थे। तो क्या किया था कबीर साहब ने, ये पता नहीं। नानक देव जी ने पता नहीं, क्योंकि जो कहा जाता है कि नानक देव की शिक्षा है, ये कबीर साहब की शिक्षा है, उस पर चल करके कोई हुआ तो नहीं अभी तक। कितने वर्ष बीत गए। गौतम बुद्धा की ये शिक्षा, महावीर स्वामी की, कोई गौतम बुद्धा महावीर स्वामी बना नहीं। अब हमारी इच्छा हो गई है, हम लोग दृढ़ प्रतिज्ञ हो गए हैं कि अब हमें बनना है कबीर साहब की तरह, नानक देव की तरह, गौतम बुद्ध की तरह, महावीर स्वामी की तरह, वशिष्ठ विश्वामित्र की तरह, भगवान राम और कृष्ण की तरह, ईसा और मूसा की तरह बनना है। अब अब जब बनना है तब समझ में आएगा जो हम कह रहे हैं। फिर सब चीज़ों को अपने अंदर खोजिए। कल्पना करिए कि हम आपको ढूंढ रहे हैं, आप मिल गए, जीवन बड़ा खुश हुआ, फिर साथ रहने लगे, फिर झगड़ा किस बात का, विवाद किस तरह का?
एक माता पिता होते हैं, बच्चे को जन्म देते हैं, बच्चे माता पिता में विवाद होता है, तर्क वितर्क होता है, एक दूसरे की बातों से सहमत नहीं है। ऐसे ही विवाह करते हैं, पति पत्नी मिलते हैं, एक दूसरे से मिल नहीं पाते हैं। तो क्या तरीका है कि हम मिले और उसमें शांति हो, उसमें ज्ञान मिले, विवाद न हो, किसी प्रकार की कोई दिक्कत न हो? तो ये उपाय है ये, अपने अंदर सबसे मिलिए। अपने अंदर मिलेंगे तो विवाद नहीं होगा। जैसे हम पानी से बाहर मिले, पानी में बैठे ही रहे पानी से मिलने के लिए, बीमार हो जाएंगे। हम पानी को अंदर से मिले, अंदर में जो पानी है उसकी अनुभूति करें। बाहर के पानी में देर तक बैठेंगे तो पूरा का पूरा स्वरूप डीमैग्नेटाइज हो जाएगा, आध्यात्मिकता कम हो जाएगी, बीमारियां बढ़ जाएंगी। इसी तरह से जो हम एक दूसरे के साथ रह करके, बातचीत करके, एक साथ जीवन व्यतीत करके जो मिलने का प्रयास करते हैं, ये होता नहीं है। करके देख लीजिए। लेकिन मिलना आवश्यक है, क्योंकि सच की अनुभूति मिलने में ही है। योग क्या है? दूरी की शून्यता। आप जितने लोग बैठे सोचिए, क्या आपकी दूरी किसी से शून्य हुई है? चाहे माँ हो या पिता हो, भाई या बंधु हो, बच्चे या पत्नी हो, पति हो, कोई भी हो, क्या दूरी की शून्यता हुई? उत्तर मिलेगा नहीं हुई। और जब तक दूरी की शून्यता नहीं होगी तब तक सच की अनुभूति संभव नहीं है। और सच की अनुभूति बहुत आवश्यक है, क्योंकि वही लक्ष्य है। हम अपने लक्ष्य पर चलना है हमें। तो सच की अनुभूति कैसे करें हम? ये बहुत आवश्यक है समझना, और इसको करके रहिए इस जन्म में। अब हम आंख बंद करके बाहर न देखें, आंख बंद करके अंदर देखें। अंदर कैसे देखें? जब माथे के सामने जो प्रकाश अंधकार दिखाई पड़ता है उसी को देखते रहिए, वही अंदर देखना हुआ। जब बाहर सुन करके हम जो सोचते हैं कि एकता स्थापित होगी, ये संभव नहीं है। आप कान बंद करके सुने। जब कान बंद करते हैं, जो वाइब्रेशन सुनाई पड़ता है उसी को सुनते जाइए, उसी से जुड़ते जाइए, तब आप देखेंगे कि सबसे जुड़ रहे हैं। जुड़ने की क्रिया अब हो रही है। अपने पैरों में एकाग्र होइए, हाथों में एकाग्र होइए, सिर से पैर की उंगली तक पूरे अस्तित्व में एकाग्र होते जाइए। तब आपको पता चलेगा कि सच की खोज का ये तीव्रतम मार्ग है।